मेरा नाम जितंदर सिंग है, मेरे फादर साब का नाम राजिंदर सिंग जी है वो आदर्स मार्केट के अंदर वेपरी थे कपड़े के आज सुबह की गटना है साड़े नो बजे की उन्होंने आज सुबह साड़े नो बजे मतलब पॉजन खा लिया उनके पास जो सुसाइट नोट मिला है, उसके अंदर लिखा हुआ है कि एक अलपेज सोनी नाम का आदमी है जो लोन करता है जो कापी टाइम से मेरे फादर साब का मतलब काम देखता है तो उसमें ऐसा लिखा है सुसाइट नोट में कि उसने प्राइवेट फाइनेंस से जो लोन लिया था उसका ब्याद ज़्यादा था इसलिए उसको बोला कि यह वापिस कर दे लेकिन उसने ऐसा किया नहीं तो उसके बाद में बैंक से कॉल आने लगे और रोज मतलब परिशान करने लगे उनको तो मेरे फादर साब ने बोला कि मैं में मकान बेच के भी पैसा दे दूँगा लेकिन वह बात उन्होंने सुनी नहीं और रोज परिशान करने लगे कलपे सुनी भी उसमें समील था वो भी परिशान करता था तो उन्होंने ऐसा लिखा कि यह जो कलपे सुनी है ना यह मतलब अपने मतलब इसका इंटरस्ट जड़ा है तो भाई मेरे को नहीं चाहिए लौन उन्होंने रिटन करवाने का बोला तो आदित्य बिर्ला से भी आज फोन आया उसको यह घटना बताई उनकी देहत हो गई उसके बाद में भी यह कॉल कर रहा है बार बार ठीकिन ऑस्पिटल में बै मार्केट में मतलब लोन का ही काम करता है वो लोन डिपार्टमेंट का सरकार से चाहते है कि इसकी निश्पक्स जास हो और नियाय की उमीद रखते है अधित्य बिर्ला से फोन आते है ऐसे आया एफल से भी लोन लिया हुआ है उसका अंदाजा नहीं है हमको क्योंकि उसकी च दिखा हुआ है कि मेरे जो बैंक का लोन है जो आया एफल से लिया हुआ है अपने कलपे सोनी ने तो उन्होंने उसको मना किया था कि जो मेरा लोन का यह जो है इतना इंटर स्टेट मेरे को नहीं चाहिए वापीस कर ले लेकिन उसने ऐसा नहीं किया उनका काम धशुके को जानता हूँ जब में पारकेट जाता था ना तब से उसको जानता हूँ मतलब इसको यह देखा था की लोन करनाय वगरा तो सब इसको देता थे मेरे अट्पा तो उसने ऐसा परोड कर दिया